Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel nursing notes. और आज की इस क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे normal vital sign in various age group, यानी कि कौन सी एज के अंदर नॉर्मल वाइटल साइन होते हैं। इसके अंदर डिस्कस करेंगे temperature, pulse rate, respiration and blood pressure. तो सबसे पहले देखेंगे normal vital sign in adult, यानी कि एडल्ट के अंदर नॉर्मल वाइटल साइन क्या होते हैं। First one vital sign and normal values. सबसे पहले देखेंगे टेम्परेचर, यानी कि एडल्ट जो होता है उसका बॉडी टेम्परेचर कितना होता है, तो 37 डिग्री सेल्सियस या फिर 98.6 फ़ारेनहाइट एडल्ट का बॉडी टेम्परेचर होता है। नेक्स्ट वन है पल्स, यानी कि जो पल्स रेट है वो कितनी होती है, तो नॉर्मल पल्स रेट कितनी होती है, 60 टू 100 बीट्स पर मिनट, और एवरेज काउंट करते हैं 72 बीट्स। नेक्स्ट वन है respiration रेट, जो respiration रेट है वो कितनी होती है, तो 16 टू 20 ब्रीथ पर मिनट। यहां पर ब्रीथ आएगा, जो हम ब्रीथिंग करते हैं यहां पर ब्रीथ वर्ड यूज होगा। नेक्स्ट वन है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है वो कितना होगा, 120 mm of Hg। Next one है diastolic blood pressure, diastolic blood pressure कितना होगा, तो 80 mm ऑफ Hg। तो ये था normal vital sign for adult. Next one है normal temperature by various site, यानी कि जो वेरियस साइट है हमारी जहां से हम बॉडी टेम्परेचर लेते हैं वो कौन कौन सी होती है, ओरल, एक्सिलरी और रेक्टल। इसके अंदर normal value क्या होगी, तो ओरल से normal value होती है 98.6 फ़ारेनहाइट और 37 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट वन है एक्सिलरी, एक्सिलरी जो साइट है वहां से यदि हम बॉडी टेम्परेचर लेते हैं तो हमारी normal value कितनी होती है, 97.6 फ़ारेनहाइट एंड 36.4 डिग्री सेल्सियस। ये होता है normal value यदि हम बॉडी टेम्परेचर लेते हैं एक्सिलरी एरिया से। नेक्स्ट वन है रेक्टल, यदि हम बॉडी टेम्परेचर रेक्टल साइड से लेते हैं तो उस कंडीशन में इसका नॉर्मल टेम्परेचर क्या काउंट करेंगे, 99.6 फ़ारेनहाइट और 37.5 डिग्री सेल्सियस, इसका नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर काउंट करेंगे। नेक्स्ट वन है pulse rate in various age group, यानी कि जो हमारी पल्स रेट होती है वो कौन सी एज के अंदर कितनी होती है। तो फर्स्ट वन है बिफोर बर्थ, यानी कि बर्थ से पहले, जैसे कि फीटस जो होता है उसकी पल्स रेट कितनी होती है, तो 160 बीट्स पर मिनट और अबव, यानी कि 160 भी हो सकती है या फिर 160 से अबव भी हो सकती है। नेक्स्ट वन है एट बर्थ, यदि जो फीटस है उसका बर्थ हो गया है या फिर कह सकते हैं नियोनेटल या फिर न्यू बर्थ जो बेबी होता है उसका पल्स रेट कितना होता है, तो 140 से लेके 160 बीट्स पर मिनट। नेक्स्ट वन है फर्स्ट ईयर, यानी कि जो इन्फेंट है उसका नॉर्मल पल्स रेट कितना होगा, तो 120 से लेके 140 बीट्स पर मिनट। ये बीट्स क्या है, इसकी वैल्यूज होती है। नेक्स्ट वन है सेकेंड ईयर या फिर टोल्डर एज जो होती है वो भी कह सकते हैं, उसकी पल्स रेट कितनी होती है, तो 110 से लेके 100 बीट्स पर मिनट। यदि कोई बच्चा 5 से लेके 10 साल का है तो उसकी नॉर्मल पल्स रेट कितनी होगी, तो 85 से लेके 100 बीट्स पर मिनट। नेक्स्ट वन है 10 साल से लेके 15 साल के जो बच्चे होते हैं उसके अंदर पल्स रेट कितनी होती है या फिर एडोलसेंट एज भी कह सकते हैं, तो उसकी नॉर्मल पल्स रेट कितनी होती है, तो 80 से लेके 90 बीट्स पर मिनट। नेक्स्ट वन है एडल्ट, जो एडल्ट होते हैं उसकी पल्स रेट कितनी होती है, 60 से लेके 100 बीट्स पर मिनट और एवरेज काउंट करते हैं 72 बीट्स। नेक्स्ट वन है ओल्ड एज, जो ओल्ड एज के जो पर्सन है उसकी नॉर्मल पल्स रेट कितनी होगी, तो 60 से लेके 70 बीट्स पर मिनट इसकी पल्स रेट होती है। नेक्स्ट वन है respiration रेट, यानी कि कौन सी एज के अंदर कितनी respiration रेट होती है। तो फर्स्ट वन देखेंगे एट बर्थ, यानी कि जो एट बर्थ होता है नियोनेटल भी कह सकते हैं या फिर न्यू बॉर्न जो बेबी होता है उस, उसका respiration रेट कितना होता है, 30 से लेके 40 ब्रीथ पर मिनट। नेक्स्ट वन है फर्स्ट ईयर या फिर कह सकते हैं इन्फेंट, तो इन्फेंट की जो respiration रेट है वो कितनी होगी, 26 से लेके 30 ब्रीथ पर मिनट। नेक्स्ट वन है सेकेंड ईयर, सेकेंड ईयर भी कह सकते हैं या फिर जो टोल्डर जो एज होती है, ठीक है, वो भी कह सकते हैं, तो उसकी respiration रेट कितनी होती है, 20 से लेके 26 ब्रीथ पर मिनट। नेक्स्ट वन होता है एडोलसेंट, यानी कि 13 साल से लेके 18 साल या फिर 19 साल के जो बच्चे होते तो उनका respiration रेट कितना होता है, 20 ब्रीथ। नेक्स्ट वन है एडल्ट, जो एडल्ट होते हैं उसके अंदर कितनी ब्रीथिंग होती है, 16 से लेके 20 ब्रीथ पर मिनट। यानी कि एक पर्सन जो होता है एडल्ट पर्सन वो कितनी ब्रीथिंग करता है, 16 से लेके 20, 18 भी हो सकती है, 19 भी हो सकती है, 17 भी हो सकती है, इस तरीके से। नेक्स्ट वन है ओल्ड एज, जो ओल्ड एज के जो पर्सन है 50 साल या फिर 50 साल से अबोव, तो उनका respiration रेट कितना होगा, 10 से लेके 24 ब्रीथ पर मिनट। कुछ भी वैल्यू हो सकती है 10 से लेके 24 के बीच में। तो ये थे हमारे normal values. तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा कि जो age group होती है उसके अंदर नॉर्मल vital sign क्या होते हैं, जिसके अंदर टेम्परेचर के बारे में हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट वन है पल्स रेट, पल्स रेट के बारे में देखा, इसके बाद respiration जो रेट होती है बाय द age group वो भी देखी, और ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर के ऊपर आपको वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से जाके आप देख सकते हैं। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.